Hello everyone, welcome to the Fireshark. So guys, video में बात करेंगे CSMA/CD के बारे में। अब CSMA/CD क्या होता है? CSMA/CD stands for Carrier Sense Multiple Access Collision Detection. Meaning ये क्या करता है, collision Detection के लिए ये यूज़ होता है। और ये क्या है, एक मैकेनिज्म है, एक ऐसा मैकेनिज्म जो कि मीडिया एक्सेस के दौरान, मतलब मल्टीपल नोड्स क्या चाहती है, मीडिया का एक्सेस करना चाहती है ताकि वो अपना डेटा ट्रांसमिट कर पाए, लेकिन उसको कंट्रोल करके रखना ताकि, अ, वहाँ पे, अ, कोई भी collision ना हो, ठीक है। और ईथरनेट वायर्ड सेगमेंट के अंदर इसको यूज़ करते हैं। हाफ डुप्लेक्स, अ, लैन पे ये काम करता है, लोकल एरिया नेटवर्क या फिर लैन, ठीक है। और ख़ासतौर पे bus topology and each node work connected by coaxial cables. अब ये किस, अ, टोपोलॉजी पे वर्क करता है, बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में क्या होता है, एक बैकबोन केबल से मल्टीपल नोड्स कनेक्टेड होती हैं और वो मल्टीपल नोड्स क्या चाहती हैं, वो मीडिया को एक्सेस करना ताकि वो अपना डेटा ट्रांसमिट कर पाए। तो उस वहाँ पे इसको हम यूज़ करते हैं किसके लिए, collision डिटेक्ट करने के लिए। अगर कोई collision हो जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे उसको collision को डिटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, CSMA/CD का यूज़ करते हैं। और बेसिकली वायर्ड हमारा नेटवर्क होता है उसके अंदर यूज़ करते हैं, वायरलेस के अंदर इसको यूज़ नहीं करते हैं। तो बात करते हैं किस तरीके से होता है। तो जो हमारा CSMA/CD रहेगा, इसमें बेसिकली क्या होगा, कोई भी जो होस्ट है, ठीक है, वो होस्ट अपना डेटा ट्रांसमिट करने से पहले जो भी हमारा मीडिया है, ठीक है, वायर्ड मीडिया है, उस पर अपना डेटा ट्रांसमिट करने से पहले कैरियर को सेंस करेगा। मतलब, अ, क्या, क्या कोई और नोड भी ऐसी है जो कि, अ, मतलब, अ, पहले से कोई डेटा मतलब सेंड कर रही है, ठीक है, तो ये डिटेक्ट करा जाता है। और बेसिकली ये सिर्फ जो होस्ट है ना, वो अपने चारों ओर ये देखता है कि, अ, जो हमारा, अ, चैनल जो है वो लाइक आइडल है कि नहीं है, ठीक है। और मतलब अगर क्या होता है, मतलब आइडल होने का मतलब क्या कि वो मतलब, अ, वहाँ पे कोई भी और किसी नोड ने कोई डेटा ट्रांसमिट नहीं कर रखा है, वो आइडल है, ठीक है। तो वहाँ पे, अ, अगर ऐसा वो फाउंड आउट करता है तो वो अपना डेटा सेंड करना शुरू कर देता है। तो बाकी नोड्स के लिए भी तो सेम ही होता है, बाकी नोड्स भी क्या करेंगी, सिर्फ अपने चारों ओर ये देखते हैं कैरियर को सेंस करके कि भाई किसी और ने भी डेटा सेंड करा है कि नहीं करा है, वो भी अपना डेटा सेंड करना शुरू कर देते हैं। तो फिर क्या होता है, अगर जैसे एक ही टाइम पे मल्टीपल नोड्स क्या कर देती है, अपना डेटा ट्रांसमिट कर देती है सेम मीडियम के ऊपर, और हम हाफ डुप्लेक्स किसकी बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, collision हो जाता है, ठीक है, collision हो जाता है। अभी collision हो गया, अब इसको डिटेक्ट भी तो करना है, ठीक है। तो इसके, इसको डिटेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्या होता है, the device transmit data when the Ethernet segment is free, ठीक है। तो हमने ये देखा।
और यहाँ पे होता क्या है, a collision occur when two host send data at the same time. ये हमने देखा कि एक से एक ही टाइम पे क्या कर रही है, नोड्स क्या कर देंगी, <clears throat> अपना डेटा transmit कर देंगी। तो यहाँ पे क्या करेगा, दी CSMA/CD sends a jam signal. ये क्या भेजता है, एक जैम सिग्नल भेजता है ओवर द Ethernet. जो हमारे Ethernet केबल होता है उस पर जैम सिग्नल भेजा जाता है। The jam signal is an induction to all the other devices, मतलब हर एक जो भी हमारा इस, इसमें इस टोपोलॉजी में जितने भी devices होंगी सबके पास ये सिग्नल जाएगा। और इसका मीनिंग क्या होगा कि no further data should be sent. मतलब अब यहाँ पे क्या हो चुका है, जैम सिग्नल बता देगा भाई आप अभी, अभी डेटा मत सेंड करो, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम आ गई, कोई यहाँ पे collision हो गया है, तो वहाँ से collision डिटेक्ट करा जाता है। Before clearing the jam signal each sender waits for a random time period. मतलब जब तक ये एक जैम सिग्नल क्लियर नहीं होगा ना, तब तक हर एक जो भी नोड्स हैं वो क्या करेंगे, वेट करेंगी। तो ये जैम सिग्नल के क्लियर होने के, मतलब होने के लिए वेट करा जाएगा। ता-, उस, और जब ये जैम सिग्नल क्लियर होगा तब वो अपना डेटा सेंड करना शुरू करेंगे। The, this random wait period is called back off, uh, time period. Okay, इस टाइम को हम क्या बोलेंगे, जो टाइम हम वेट करना पड़ रहा है रैंडम टाइम, ये बैक ऑफ, अ, होता है, ठीक है, back, back off time period होता है, बैक ऑफ पीरियड भी हम इसको बोलते हैं। और <clears throat> ये, ये क्या करता है, इस चीज़ को इंश्योर करता है कि simultaneous data transmission does not occur again between two और मोर devices. तो ये हमारा होता है CSMA/CD। तो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, अ, ए बी सी डी हमारे यहाँ पे चार नोड हैं और स्टार्टिंग टाइम क्या है, टेन ए एम डेटा को transmit करने का। और collision कहाँ पे अकर हो गया, इलेवन ए एम पे, ठीक है। और इस तरीके से फिर, अ, सिग्नल गया होगा बाकी सब devices के पास भी कि अभी, अ, क्या हो गया है, collision अकर हो गया है, जैम सिग्नल है, ठीक है। तो अलर्ट आ जाता है। T P is equal to one hour, T P, T P मतलब, अ, जो हमारा प्रोपोगेशन टाइम होता है वो कितना है, वन आवर है, मतलब एक घंटे का टाइम है। मतलब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो रही है कि लाइक, अ, डेटा सेंड करा जा रहा है और बिल्कुल सेंड होने के मतलब बिल्कुल पहुँचने ही वाला है और उसी के जस्ट पहले क्या हो जाता है, एकदम से collision अकर हो जाता है। तो मतलब बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग तो होता ही होता है और प्लस वहाँ पे collision अकर हो गया। तो यहाँ पे CSMA/CD क्या करता है, collision को डिटेक्ट करने का काम करता है। ये हमारा CSMA/CD। So this is all about guys CSMA/CD. So thank you guys.